हेलो दोस्तों दोस्तों यहाँ पर आए बस class 10th के मैथ का जो चैप्टर है नौ, त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग, ठीक है। तो उसी का यहाँ पर एक हमारे पास प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है कि एक समतल जमीन पर खड़ी मीनार की छाया उस स्थिति में 40 मीटर अधिक लंबी हो जाती है जब सूर्य का उनतास 60 डिग्री से घट करके 30 डिग्री हो जाता है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखिए ये वाला प्रश्न आपके जो बुक में दिया हुआ है तो थोड़ा सा लंबा करके दिया, अर्थात अर्थात में कुछ करके दे दिया है, ठीक है। तो उसी चीज़ को हमने आपको एकदम से सही तरीके से यहाँ पर हमने लिख रखा है ताकि आपको ईजिली समझ में आ जाए, ठीक। अब देखिए ऐसे प्रश्नों में, heightanddistance के ऐसे प्रश्नों में सबसे बड़ी चीज़ होती है इसका फिगर तैयार करना, ठीक है। तो आइए हम आपको बताते हैं फिगर कैसे बनेगा। सबसे पहला चीज़ कह रहा है कि एक समतल ज़मीन पर खड़ी मीनार, ठीक। तो सबसे पहले समतल ज़मीन बनाते हैं, तो ये हमने इस तरीके से सिंपल आपको ये समतल ज़मीन दर्शा देना है, ठीक। अब मीनार, तो मीनार एकदम से इस तरीके से दर्शा देना है कि ये हमारा मीनार है, ठीक, मीनार है। तो कह रहा है कि मीनार की जो छाया है, ठीक, मान मान लीजिए यहाँ पर आपका सूर्य निकला हुआ है, ठीक है। तो मीनार की जो छाया है वो कहाँ पर, छाया उस स्थिति में 40 मीटर अधिक लंबी हो जाती है जब सूर्य का उनतास 60 से घटकर 30 होता है। तो पहले 60 होगा, उसके बाद से घट करके 30 हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मान लीजिए ये नज़दीक रहेगा तो यहाँ पर ये आपका 60 डिग्री हो जाएगा, ठीक। तो पहले 60 था, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमें नहीं पता है, ठीक है। लेकिन इसमें कह रहा है कि कब 40 मीटर अधिक होता है, इसमें फिर से पढ़ते हैं। कह रहा है कि समतल ज़मीन पर खड़ी मीनार की छाया उस स्थिति में 40 मीटर लंबी हो जाती है जब सूर्य का उनतास 60 डिग्री से घट करके 30 डिग्री होता है, ठीक है। तो पहले 60 डिग्री था और उसके बाद से जब घटता है तो 30 डिग्री हो जाता है, ठीक है, 30 डिग्री हो जाता है। तब कितना, तो 40 मीटर और बढ़ जाता है, ठीक है। पहले कितना था नहीं मालूम है, लेकिन जब 30 डिग्री होता है तो पहले से 40 मीटर और ये बढ़ जाता है, ठीक है, ये 40 मीटर और ये बढ़ गया है, ठीक है। अब पहले कितना था हमें नहीं मालूम है, तो मान लेते हैं कि पहले यक्स मीटर था और जब 30 डिग्री हुआ है इसका ये छाया, तब ये 40 मीटर और बढ़ गया है, ये चीज़ कह रहा है, ठीक है। यहीं पर कंफ्यूजन होता है बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको, ठीक। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब एक चीज़ और कि जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर ये कोई रेखा है, ठीक है, इस पर इस तरीके से कोण अगर लंब डाल दिया जाए तो यहाँ पर जो कोण बनेगा वो बनेगा 90 डिग्री का, ठीक। अब वही जैसे जैसे ये वाला झुकता जाएगा वैसे वैसे इसका कोण घटता जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए अब इसको हम इग्नोर करते हैं, ठीक है। अब ये पहले सीधा था, अब हम तिरछा ऐसे कर देते हैं, ठीक। अब यहाँ पर जो कोण बनेगा अब 90 से कम बनेगा, और जितना तिरछा होगा ये आपका और कम होता जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर पहले क्या है, यहाँ पर ये ज़्यादा स्पेस है इसलिए 60 डिग्री का दर्शाया जाता है। और जैसे जैसे ये दूरी बढ़ेगा, यहाँ इसके बीच का जो ये स्पेस है ये वाला, ये कम होता जाएगा। इसी तरीके से जब ये क्या होगा, इसका जो कोण जब कम होगा तो दूरी इसका क्या होगा, बढ़ता जाएगा। जब कोण जैसे जैसे कम होगा दूरी और उससे वैसे बढ़ता जाएगा, ठीक। तो ये चीज़ होता है। तो आइए हमें इसका ऊंचाई ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम इसका नाम कुछ दे देंगे। तो इस बिंदु का नाम है ए, इस बिंदु का नाम है बी, और इसको सी देते हैं और इसको डी देते हैं, ठीक। तो चलिए सबसे पहले इसी को हल कर लेते हैं, ठीक, नज़दीक वाले को। तो चलिए त्रिभुज ए सी बी में, त्रिभुज ए सी बी में इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। और उसके बाद से लंब और आधार, तो लंब और आधार किसमें मिलता है, तो हिंट के लिए आपको लिख लेना है लाल बटे में के के ए, ठीक है। तो लंब बटे में आधार इसमें मिलता है, तो ये टेन का होता है, पहला साइन का होता है, दूसरा कॉस का होता है, तीसरा लंब बटा आधार टेन में होता है, ठीक। तो लिख देंगे यहाँ पर कि टेन थीटा बराबर में होता है लंब बटे में आधार। तो थीटा के स्थान पर साठ डिग्री है, तो लिख देंगे कि टेन साठ डिग्री बराबर में लंब कितना है, तो एच है, ठीक है। नहीं पता है तो हमने एच मान रखा था। आधार कितना है, तो यक्स है, तो यहाँ पर यक्स हो जाएगा। टेन साठ अंश का मान हो जाएगा अंडर रूट में तीन बराबर में एच बटे में हो जाएगा यक्स, यक्स से इधर गुणा कर देंगे तो यक्स अंडर रूट में तीन बराबर में आपका एच हो जाएगा। ये चीज़ इतना कर लेंगे, ठीक। अब इसके बाद से अब इस वाले कोण को ले लेंगे, ठीक है। तो अब ये वाला कोण लेंगे तो पूरा त्रिभुज लेना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए कोनो बात नहीं है, पूरा त्रिभुज ले लेंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, लिखेंगे कि ए डी बी में, ठीक, पूरा त्रिभुज लेने के लिए तो लिखेंगे कि अब, अब त्रिभुज ए बी डी में, ये इस तरीके से, ठीक। तो इसमें भी लंब और आधार से हमें मतलब है, ठीक है। अब देखिए आधार में अब एक काम करना पड़ेगा, ये पूरा ले रहे हैं ना, पूरा त्रिभुज ले रहे हैं, तो इसलिए यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक ये टोटल लेना पड़ेगा। तो 40 प्लस में यक्स, तब जाके पूरा आधार होगा। तो लिखेंगे कि टेन थीटा के स्थान पर 30 डिग्री, तो 30 डिग्री बराबर में लंब कितना है, यच है, आधार कितना है, तो 40 प्लस में यक्स है, ठीक है। अब टेन तीस अंश का मान एक बटे में अंडर रूट में तीन बराबर में एच बटे में 40 प्लस में यक्स, ठीक। इस कंडीशन में तिरछा तिरछा इसे गुणा कर देते हैं, तो इसका गुणा एक के साथ करेंगे तो 40 प्लस में यक्स हो जाएगा, फिर इसका इसमें करेंगे तो यच अंडर रूट में तीन हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद से यच का मान यहाँ पर निकाल रखें तो यही को हम रख देंगे, ठीक है। तो 40 प्लस में यक्स बराबर में यच का मान कितना है, तो यक्स अंडर रूट में तीन गुणे में अंडर रूट में तीन, तो अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक। तो चालीस प्लस में यक्स बराबर में ये आपका तीन यक्स हो जाएगा, ठीक है। इसको हम इधर भेज देंगे, चलिए यहाँ ये इधर कर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा चालीस, इसको हम इधर भेज देंगे तो यहाँ पर आपको हो जाएगा कि चालीस बराबर में तीन एक्स है, तीन एक्स माइनस का एक्स, ठीक है। ऐसे विस्तार रूप से कर दे रहे हैं तो आपका दो एक्स हो जाएगा, दो को इधर बुला लेंगे तो ये आपका चालीस गुणा कर रहा है, इधर जाएगा तो भाग करने लगेगा, इधर बचेगा यक्स, काट देंगे तो बीस हो जाएगा, बराबर में आपका यक्स हो जाएगा, ठीक। तो यक्स का मान कितना निकला, ये यहाँ से यहाँ तक कितना है, बीस मीटर है, ठीक है, बीस मीटर है। हमें निकालना है ये वाला ऊंचाई हमें बताना है, तो चलिए ऊंचाई बता देते हैं। तो यहाँ पर मान रख देते हैं, तो h बराबर में क्या है, x अंडर रूट में तीन है, तो h बराबर में x का मान कितना है, बीस, तो बीस अंडर रूट में तीन, सिंपल यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका होता है, तो बस मेन चीज़ है इसमें फिगर तैयार करना है, ठीक है। तो इसको आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो ऐसा ही प्रश्न आएगा, ठीक है, अलग तो कुछ आने वाला नहीं है। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये सारा चीज़ आपको ईजिली समझ में आ गया होगा। और अगर आपको पूरा वीडियो देखना है, इसका फुल वीडियो देखना है, तो आपको इसी वीडियो के नीचे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप जा करके देख सकते हैं, ठीक। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल को चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।